हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। तो क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स चैप्टर टेन का आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, जिसमें थोड़ा सा समय तो लगता है, लेकिन स्टूडेंट इसको समझना थोड़ा कठिन होता है। लेकिन यदि आज आप अंत तक देखोगे तो ये गारंटेड कहता हूं कि ये जो फ्रिंज चौड़ाई ज्ञात करने का व्यंजक है, अदीप्त या दीप्त दोनों के लिए आप आसानी से निकाल पाओगे। बस आपको थोड़ा समझना जरूरी है, तो टाइम लग सकता है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहना। और यदि हाँ ये वीडियो आपको पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना। साथ ही यदि चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट आपको इस डायग्राम को समझना है कि ये डायग्राम है क्या। तो सबसे पहले मैं इधर से समझाना शुरू करता हूं कि एक्स बाई एक आपके पास पर्दा है। यहाँ पे देखो एक्स बाई एक क्या है, पर्दा है। एक्स बाई क्या है, एक पर्दा दिख रहा है आपको। इसमें आप देखें एस वन और एस टू, एस वन और एस टू, यहाँ पे एक बिंदु ओ है, बिंदु ओ है, यहाँ से समान दूरी पर एस वन और एस टू दो स्लिट हैं। स्लिट का मतलब जहां से प्रकाश किरणें अंदर प्रवेश करती हैं, संकीर्ण भाग। और यहाँ से जो एस वन और एस टू दोनों समान दूरी पर हैं, इसलिए इसके और इसके पथांतर का हम मान निकालें तो शून्य होगा, क्योंकि दोनों एस वन ओ और एस टू ओ का डिफरेंस निकालेंगे तो शून्य होगा। समझ पा रहे हैं स्टूडेंट? सबसे पहले मैं यही चीज आपको समझा रहा हूं कि एक्स वाई एक पर्दा है, इसके बिंदु ओ से एस वन और एस टू की दूरी समान है तो पथांतर इसका शून्य होगा। अब यहां पर जो तीव्रता अधिकतम कहां पे होगी, जहां पर पथांतर शून्य होगा। सीधे समझें, प्रकाश किरणें कहां से ले जाया जाएगा, तो ये एक आपके पास स्लिट एस है, स्लिट एस है जहां से एक वर्णी प्रकाश से हम भेजते हैं, अर्थात स्लिट एस से एक वर्णी प्रकाश से प्रकाशित किया जाता है। इसके बाद समांतर, इसी के समांतर स्थित एस वन एस टू दो स्लिट होती हैं, जिससे समान दूरी मतलब डी दूरी पर एक पर्दा एक्स वाई है, जहां पर इनकी क्या होती स्टूडेंट, स्पेक्ट्रम अर्थात प्रतिबिंब दीप्त फ्रिंज या अदीप्त फ्रिंज हमें प्राप्त करना होता है, यानी व्यतिकरण होता है और उसका प्रतिरूप प्राप्त होता है पर्दे एक्स वाई पर। समझ पा रहे हैं कि माना एस ए क्या है, स्लिट है, ठीक है, जहां से एक वर्णी प्रकाश पुंज को प्रकाशित किया जाता है। इसी के समानांतर, इसी के समानांतर एस वन और एस टू दो स्लिटें हैं, दो स्लिटें हैं जिससे डी दूरी पर एक पर्दा एक्स वाई है, जहां पर प्रकाश किरणों का व्यतिकरण के फलस्वरूप प्रतिरूप प्राप्त किया जाता है।
ठीक है स्टूडेंट, माना ही सबको कठिन लगता है और समझ नहीं पाते हैं क्या लिखना है यार। तो माना एस एक स्लिट है जहां से एक वर्णीय प्रकाश को प्रकाशित किया जाता है, इसके समानांतर एस वन एस टू दो स्लिट हैं जिससे डी दूरी पर एक पर्दा एक्स वाई है जहां पर प्रतिकरण के फलस्वरूप प्रतिरूप प्राप्त किया जाता है। इतना समझ गए। फिर आपको लिखना है एक्स वाई पर्दा है, है ना, जो कि एस वन और एस टू से समान दूरी पर एक बिंदु ओ है जहां पर पथांतर शून्य होगा। अच्छा, पथांतर शून्य क्यों होगा? क्योंकि दूरियां समान है, एक दूसरे को घटाएंगे तो कट जाएंगे, समान में तो घट जाते हैं। और जब पथांतर समान है प्यारे भाइयों, तब यहां पर बिंदुओं पर तीव्रता अधिकतम होगी, इसमें कोई सोचने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि S1P और S2P, मतलब S1 और S2 से कुछ न कुछ अलग दूरियों पर ही एक्स वाई में एक बिंदु P है, जहां पर हम क्या निकालेंगे पथांतर, तो अधिक में से मतलब S2P में से S1P घटा देंगे, पथांतर निकाल रहे हैं। क्या निकाल रहे हैं? पथांतर। अब आपसे यदि कह दिया जाए कि S1Q, S1Q और S2Q का मान D है, तो आप बिल्कुल सिंपल तरीके से कह देंगे कि S1 से Q तक और S2 से R तक की दूरी कितनी है, D है। S1 से Q तक और S2 से R तक की दूरी कितनी है, D है। अब S1 और S2 के बीच की दूरी स्मॉल d है, S1 और S2 के बीच की दूरी स्मॉल d है, तब हम कहेंगे यहां से यहां तक हाफ है ना, जैसे यहां पर O है, यहां O1 कर देता हूं, O1, O1 यानी O1, तो यहां से S1 O1 बराबर d बाई टू और O1 S2 बराबर कितना हो जाएगा d बाई टू, मतलब यहां से यहां तक d है और दोनों समान दूरी पर है तो आधा आधा कर देंगे d बाई टू, अर्थात यहां से यहां तक भी d बाई टू, यहां से यहां तक भी d बाई टू और यहां से यहां तक भी d बाई टू हो गया। चीजें समझने की कोशिश करें कि एस वन और एस टू के बीच की दूरी d है, तब ये आधा हो जाएगा d by two d by two. इतना क्लियर हो गया। और हम कहते हैं कि O से ये जो बिंदु P की दूरी x है, मतलब एक पर्दे है जिसके मध्य बिंदु O से x दूरी पर एक बिंदु P है, जहां पर पथांतर S2P में S1 घटा देंगे तो दोनों के S1 और S2 से पथों के बीच का अंतर निकल आएगा। तो आपको कितना लिखना है, जो कि एग्जाम में भी लिखना पड़ेगा, इतना लिखना थोड़ा समझिएगा यहां पर थोड़ा सा कि यहां पर देखिए माना एक्स बाई एस वन और एस टू समान दूरी पर एक बिंदु ओ है, इस पर पहुंचने वाली तरंगों का पथांतर शून्य होगा। मैंने सब कुछ समझा दिया। अतः बिंदु ओ, ओ पर, बिंदु ओ पर यदि कह दो बिंदु ओ पर प्रकाश की तीव्रता अधिकतम होगी, इसे केंद्रीय दीप्त फ्रिंज कहते हैं। जहां पर तीव्रता अधिकतम होती है उसे केंद्रीय दीप्त फ्रिंज कहते हैं। इसके बाद माना बिंदु ओ से एक्स दूरी पर पर्दे पर एक बिंदु P है, इस बिंदु पर पहुंचने वाली तरंगों के बीच पथांतर S two P minus S one P मतलब बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाएँगे, चीजें समझते चलना। फिर मैंने कहा एस वन क्यू से एस टू क्यू बराबर एस टू आर बराबर डी, और ये डी बाई टू किसके किसके लिए, देखिए डी और डी बाई टू कहाँ कहाँ के लिए, आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। थोड़ा सा टाइमिंग लगेगा, आपको समझते चलना है, बस एक बार माना समझ लोगे। एस वन क्यू और एस टू आर बराबर डी, यदि मैं कह दूँ S one O one S two O one D by two है, और ओ वन ओ क्यू और ओ आर यहाँ भी डी बाई टू, मतलब यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक भी डी बाई टू और यहाँ से यहाँ तक भी डी बाई टू। क्लियर? अब देखना प्यारे भाइयों, थोड़ा समझने की आवश्यकता है। मैं पूरा यदि कह दूँ यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ का x था, यहाँ का x था और इधर डी बाई टू, मतलब डी बाई टू हो गया। ये कहाँ से कहाँ तक आया भैया? आर से पी तक। अब मैं यदि कह दूँ आपसे कि यहाँ से यहाँ तक बताओ तो कैसे निकालोगे? यहाँ से यहाँ तक x था और यहाँ से यहाँ तक डी बाई टू घटा दूँ, ठीक है ना। यदि यहाँ से यहाँ तक जोड़ूँगा तो डी बाई टू जोड़ दिया, लेकिन यहाँ से यहाँ तक निकालना तो पूरे में से x में से डी बाई टू घटा दिया। इतना हो गया क्लियर। अभी तो सिर्फ ये चित्र मैंने आपको समझाया है सात मिनट में, समझ पा रहे हो ना। अब इसके बाद इसकी गणितीय व्याख्या समझाऊँगा, तो समझते चलिए क्रम से। तो इसके आगे अब लिखना क्या है थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर स्टूडेंट आप क्रम बाय क्रम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, डायग्राम ही मेन है। यदि डायग्राम समझ गए तो कुछ भी नहीं है, सब अच्छा हो जाएगा। देखो मैं यदि P से Q के बीच की दूरी आपसे पूछूँ, P से Q, तो आप आसानी से कह दोगे यहाँ से यहाँ तक, यानी OP की दूरी x है, इसमें यदि हम OQ घटा दें तो सिंपल तरीके से आ जाएगा। मतलब x में यदि d बाई टू घटा दो तो सिंपल तरीके से आप प्राप्त कर लोगे, कर लोगे कि नहीं। इसी प्रकार यदि मैं कह दूँ P से R तक, P से R तक की दूरी निकालना चाहो तो आप कहोगे O से P हमको पता है x, और यदि O से R भी पता है इसको जोड़ दें, यानी x धन d बाई टू, इसको आप आसानी से निकाल पाओगे। बाकी तो आपको बता ही दिया हूं कि यहां से यहां तक d, यहां से यहां तक d, ये d बाई टू, यहां से यहां तक d बाई टू, यहां से यहां तक d बाई टू और यहां से यहां तक d बाई टू हो गया। अब मैं एक त्रिभुज लूँगा, एक बड़ा वाला त्रिभुज और एक छोटा वाला त्रिभुज, दोनों त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगाऊँगा। तो ये इस वाले त्रिभुज को ले रहा हूँ और उसमें क्या लगाऊँगा स्टूडेंट, पाइथागोरस प्रमेय। तो कौन सा त्रिभुज ले रहा हूँ, त्रिभुज एस वन क्यू पी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, कर्ण का वर्ग, ये कर्ण होगा, ये आपका आधार, ये लंब, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, कर्ण कितना हो जाएगा, एस वन पी का स्क्वायर बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, चाहे आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग कर दो, और ये पी क्यू स्क्वायर।
वैल्यू पुट करनी है इस पे, वैल्यू पुट कर दो तो एस वन पी स्क्वायर बराबर यहाँ से यहाँ तक का मान तो डी स्क्वायर है, धन इसका मान है स्टूडेंट हमने x में से d बाई टू घटाया था वर्ग, और इसको दे देंगे समीकरण एक। ये पहला समीकरण आया। इसके बाद बड़ा वाला त्रिभुज लेंगे एस टू आर पी, ठीक है ना। तो कौन सा त्रिभुज ले लेंगे, बड़ा वाला त्रिभुज। तो त्रिभुज एस टू आर पी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे प्यारे भाइयों। तो लगा दीजिए, क्या होता है, कर्ण का वर्ग मतलब एस टू पी का वर्ग बराबर आधार मतलब एस टू आर का वर्ग धन हो जाएगा पी आर का वर्ग। इसकी भी दूरी डी स्क्वायर है। एस टू आर आपने पढ़ा ही लिया, सॉरी ये तो एस टू पी ही रहने दो, एस टू पी ही रहने दो, इसकी दूरी डी स्क्वायर और यहाँ पर एक्स धन डी बाई टू का वर्ग हो गया। इसको आप समीकरण दो दे दो। समीकरण दो में एक को घटाने पर, ठीक है, बड़े वाले में से ही हम सब छोटे वाले को घटाते हैं। समीकरण दो में एक को घटाने पर तो घटा दो एस टू पी स्क्वायर और एस वन पी स्क्वायर। अच्छा, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर तो कट गया, यहाँ पर x plus D by two का वर्ग हो जाएगा प्यारे भाइयों, घटाएंगे x minus D by two का वर्ग हो जाएगा। डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कैंसिल हो गया। यहां पर इसको आप हल करोगे तो a माइनस बी और a प्लस बी हो जाएगा, ठीक। इसको जब तोड़ोगे तो a square plus B square minus two A B मतलब टू ए बी, यहां पर माइनस है और चिन्ह बदल देगा तो एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस है तो प्लस रहेगा, और प्लस डी स्क्वायर अपान चार और फिर minus two A B, two X D by two, लेकिन माइनस माइनस कारण प्लस हो जाएगा, चिन्ह बदलेगा, यहाँ भी चिन्ह बदल जाएगा। एक्स स्क्वायर से X square cancel, D square by से डी स्क्वायर अपान फोर से D square upon four cancel. ठीक है प्यारे भाइयों, यहाँ दो से दो कैंसिल, यहाँ भी दो से दो कैंसिल, तो S two P minus S one P और S two P plus S one P equal हो गया two X D, two X D. अब देखो S two P minus S one P रहने दो, टू एक्स डी कर दो, गुणा में इधर भाग तो एस टू पी धन एस वन पी, इतना हो गया। ये चीज क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा इसके आगे समझना है स्टूडेंट, इसको कैसे निकालेंगे। यदि जो बिंदु P है D के नजदीक हो, बिंदु P है O के नजदीक हो, O के नजदीक हो मतलब अत्यंत पास हो, O के अत्यंत निकट हो, निकट हो तो जो एस टू पी है और एस वन पी है वो डी के बराबर होगा। अब इसको डायग्राम से थोड़ा सा समझाता हूं। यानी ये जो पी है यहां पर आ जाए, यानी यहां पर आ जाए, तो यहां से यहां तक डी है, तो जब ये भी आ जाएगा तो एस वन पी का मान भी डी हो जाएगा और एस टू पी का मान भी डी, यानी अत्यंत पास हो जाएगा ना, तो लगभग लगभग डी के बराबर होगा क्योंकि यहाँ पे दूरी डी है। ठीक है, तो यहाँ पर अपन कर देंगे डी बाई डी धन डी, तो S two P minus S one P बराबर two X D upon two D, D से डी कैंसिल, सॉरी टू से two cancel, X D upon D. ये पथांतर आया है भैया, केवल पथांतर, और इसको आप दे सकते हो समीकरण तीन और इसको आप दे सकते हो समीकरण चार। ठीक है, अब हमको यदि एन के लिए निकाला जाए दीप्त फ्रिंज के लिए अधिकतम तीव्रता, तो दीप्त फ्रिंजे निकालेंगे फिर अदीप्त फ्रिंजे निकालेंगे। तो ये केवल आपका आया पथांतर। क्या आया पथांतर में यदि आपसे कह दूं तो आप कह दोगे पथांतर जो है एक्स डी अपान डी के माध्यम से निकालते हैं। अभी इतने मिनट में आपने सीखा पथांतर। अब हम निकालेंगे दीप्त फ्रिंज और अदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई। पहले दीप्त फ्रिंज के लिए निकालेंगे स्टूडेंट, फिर अदीप्त के लिए निकालेंगे, तो क्रम से चलते चलते हैं। ठीक है, तो दीप्त फ्रिंज के लिए आपको क्या लिखना है, थोड़ा सा यहां पर थोड़ा देखिए कि अधिकतम तीव्रता के लिए जो पथांतर है, दीप्त फ्रिंज के लिए अधिकतम तीव्रता के लिए जो पथांतर है लैम्डा बाई टू का समगुणक होता है। अच्छा, पथांतर कितना है समीकरण चार से आप देखोगे, समीकरण चार से, समीकरण चार से आपने पथांतर देखा कि एक्स डी अपान डी है, वो क्या कह दिया समगुणक है, मतलब टू एन। जब भी सम का बात आ जाए तो स्टूडेंट ध्यान रखना, ध्यान रखना टू एन का मल्टीप्लाई करते हैं, और जब विषम की बात आ जाए तो टू एन माइनस वन की बात करते हैं। ये आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे। अब दो से दो यदि काट दिया जाए और यहाँ से x का मान निकाला जाए तो x का मान आ जाएगा, ये इधर पक्षांतर हो जाएगा तो n lambda d upon small d, जहां n का मान हो सकता है जीरो एक दो तीन बिंदी बिंदी, आगे भी ऐसा हो सकता है। ये दीप्त फ्रिंज के लिए है। किसके लिए है? दीप्त फ्रिंज के लिए, जहां n बराबर जीरो वन टू थ्री हो गया। दीप्त फ्रिंज के लिए अधिकतम तीव्रता के लिए जो पथांतर है, जो x की वैल्यू आ चुकी है। इतना क्लियर है प्यारे भाई? ये हो गया दीप्त फ्रिंज के लिए। अब इसके आगे आपको अदीप्त फ्रिंज के लिए क्या, क्या करना है, देखिए दीप्त फ्रिंज में अधिकतम तीव्रता के लिए होता है, अदीप्त के लिए न्यूनतम तीव्रता के लिए होता है, और अधिकतम के लिए समगुणक होगा और न्यूनतम के लिए जो पथांतर है वो विषम गुणक होगा। तो यहां पर देख सकते हैं कि न्यूनतम तीव्रता के लिए तरंगों के मध्य जो पथांतर है वो लैम्डा बाई टू का समगुणक होता है। यहां पर ध्यान देना, इसको समीकरण पांच दे लेना, नहीं आगे चलकर दिक्कत होगी। अब हम समीकरण किससे लेंगे, समीकरण चार से ही लेंगे। समीकरण चार से मतलब जो पथांतर है एक्स डी अपान डी वो अब विषम गुणक होगा, मतलब टू एन माइनस वन लैम्डा बाई टू का विषम गुणक होगा। यहाँ से x का मान निकालो, पक्षांतर करोगे तो टू एन माइनस वन पक्षांतर करोगे तो लैम्डा डी अपान यहाँ पे टू है और स्मॉल डी, इसको आप दे दोगे समीकरण छः। और जहाँ यहाँ पर एन का मान कहाँ से होगा जानते हैं, एन का मान यहाँ एक से होगा, जीरो से नहीं होगा क्योंकि ऋणात्मक आ जाएगा। एक दो तीन बिंदी बिंदी। ये हो गया स्टूडेंट दीप्त फ्रिंज और अदीप्त फ्रिंज। ठीक है, चीजें क्लियर। ये दीप्त फ्रिंज और अदीप्त फ्रिंज आ गया, हो गया कंप्लीट। अब इसकी जो फ्रिंज चौड़ाई है इसको निकालना है। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखते रहो, पूरा क्लियर करेंगे स्टूडेंट। फ्रिंज चौड़ाई हम निकालेंगे दीप्त के लिए और अदीप्त के लिए। जैसे दो चीज हमको निकालना है चौड़ाई, तो चौड़ाई कैसे निकालते हैं, दो चीजों के बीच का अंतर, समझ पा रहे हैं। जैसे देखिए यहां पर एक कलर पट्टी आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पे हमको कुछ दिखाई दी, फिर दिखाई नहीं दिया, फिर दिखाई दिया, फिर दिखाई नहीं दिया, फिर दिखाई दिया, फिर दिखाई दिया, फिर दिखाई नहीं दिया, ऐसे क्रम से। तो इनके बीच की चौड़ाई कैसे निकालेंगे, यदि ये दिखने वाला है तो एक में दूसरे को घटाएंगे, यदि ए एन है, ए एन प्लस वन है तो अगले वाले में पहले वाले को घटाएंगे। चीजें समझिए, मतलब ये आपका एनवा भाग था, ये एन प्लस वनवा भाग था, मतलब इस भाग में इसको घटा दें तो यहाँ पे चौड़ाई आ जाएगी। एक इसके लिए था दीप्त के लिए। अब ये दीप्त है तो इनके बीच कुछ ना कुछ खाली स्थान है, मतलब दिख नहीं रहा है, न्यूनतम तीव्रता है, तो ये एनवा हो गया अदीप्त और ये एन प्लस वन हो गया, तो इसमें से इसको घटाते हैं। समझ पा रहे हैं ना चौड़ाई कैसे निकालेंगे। चौड़ाई मतलब दो के बीच का अंतर। चीजें समझने की कोशिश करें मेरे प्यारे भाइयों, दो के बीच का अंतर, दो कलर आपको दिखाई दे रहा है, इसके बीच की चौड़ाई कितनी है, तो आप अगले वाले से, मतलब पहला एनवा भाग है, अगला एन प्लस वनवा भाग है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस ही निकालते हैं, उसे कहते हैं चौड़ाई। दीप्त के लिए दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई कहेंगे, अदीप्त के लिए अदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई कहेंगे। तो देखिएगा थोड़ा सा फ्रिंज चौड़ाई के लिए दो क्रमागत दीप्त फ्रिंज, थोड़ा आप समझ लीजिएगा। पहले मैं दीप्त फ्रिंज निकालूंगा, दो क्रमागत दो, दो क्रमागत दीप्त फ्रिंजे, दीप्त फ्रिंजे आपके पास होंगी, थोड़ा समझिएगा। दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई निकालेंगे तो अदीप्त से निकालेंगे, बात समझ पा रहे हैं। जब दीप्त के लिए चौड़ाई निकालेंगे तो अदीप्त निकालेंगे, अदीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी, और जब अदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई निकालेंगे तो दीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी निकालेंगे। आप कैसे समझ नहीं पा रहे होंगे, ये कैसे आप उल्टा बता रहे हो सर, थोड़ा समझिए। मैंने क्या कहा कि यदि मुझे दो चीज दिख रहा है, यहां पे ये दिख रहा है और यहां पे ये दिख रहा है, है ना, तो इसकी जब चौड़ाई निकालूंगा, चीजें समझने की कोशिश करें, इसकी चौड़ाई तो ये अदीप्त हैं दोनों, तो इन दोनों का डिफरेंस आएगा दीप्त, समझ पा रहे हैं। लेकिन यदि ये अदीप्त का निकालूंगा तो इन दोनों के बीच का निकालूंगा। समझें एक बात, जब आपको दीप्त का निकालना है तो ये अदीप्त हुआ, ये अदीप्त हुआ, इनके बीच का डिफरेंस निकालेंगे। लेकिन जब अदीप्त का निकालना है तो ये दीप्त हुआ, ये दीप्त हुआ, तो इनके बीच निकालेंगे। तो दो क्रमागत अदीप्त, अदीप्त के लिए निकालो, अदीप्त फ्रिंजे क्रमशः, अदीप्त निकाल रहा हूं ना, पहले निकालता हूं एक्स एन, एक्स एन का मान आपने पढ़ लिया टू एन माइनस वन, अभी ऊपर दिख रहा होगा lambda D upon two D. फिर इसके एक और भाग के लिए निकालूंगा, इसके लिए एन प्लस वन, मतलब जहां भी एन है वहां एन प्लस वन कर दो। इसको जब सॉल्व करोगे दो एक कम दो हो जाएगा, कितना हो जाएगा स्टूडेंट, दो एक कम दो हो जाएगा, और यहां पर माइनस वन ऑलरेडी, ऑलरेडी है, तो यहां पर आ जाएगा आपके पास टू एन, है ना, फिर दो एक कम दो एक घटा टू एन प्लस वन आ जाएगा lambda D upon two D. कभी कभी आपको यहाँ पे एन माइनस वन भी दिखता है तो आप कंफ्यूज मत होना। अब पथांतर तो निकालना है, तो पथांतर कैसे निकालना है, हमने बताया घटा देना है, तो अधिक वाले में से कम वाले को घटा देंगे, मतलब इस वाले में से two n plus one lambda D में से टू डी को, यहाँ पे आपका two n minus one lambda D upon two D घटाना है। जब इसको टोटल घटाओगे प्यारे भाइयों तो देखो ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, टू एन से टू एन कट जाएगा, तो लैम्डा टी लैम्डा डी मतलब two lambda D upon two D, और डी से डी कैंसिल, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो लैम्डा डी अपान डी, ये आपका आ गया बीटा वन। ये आ गया दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई। दो क्रमागत अदीप्त फ्रिंजों के बीच का अंतर ही दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई कहलाती है। ध्यान रखना, कंसेप्ट क्लियर कर लो। दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई निकालना है तो अदीप्त फ्रिंज में से घटाएंगे, यदि अदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई निकालना है तो दीप्त फ्रिंज में से घटाएंगे। तो कितना सिंपल है, बस आप सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करें। कोई भी पॉइंट कठिन नहीं होता है, बस उसके समझने की नजरिया अलग होनी चाहिए। तो इसके आगे अब आपको क्या निकालना है, अदीप्त फ्रिंज चौड़ाई निकालना है। तो अदीप्त फ्रिंज चौड़ाई के लिए दो क्रमागत दीप्त फ्रिंज होने चाहिए। तो पहला आपका एक्स एन बराबर आपको पता है कितना है स्टूडेंट, एक्स एन बराबर तो आपके पास आया था n lambda D upon small D. और अगला क्रमागत हमने बोला तो एक्स एन प्लस वन, मतलब एन की जगह n plus one lambda D upon D. इतना क्लियर हो गया। हम पथांतर निकालें, दो चौड़ाई निकालेंगे भाई, ये अ-, ये दीप्त के थे और दीप्त में घटाते हैं तो अदीप्त निकलता है, मतलब अधिक वाले में से कम वाले को घटाएंगे, मतलब n plus one lambda D से यहाँ पर स्मॉल डी हो गया, N lambda D upon small D. तो देखो एन का मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे कितने स्टेप देखिएगा, N lambda D upon small D है ना, फिर plus lambda D upon small D minus N lambda D upon small D. इससे क्या हो गया, कैंसिल हो गया प्यारे भाइयों। तो यहाँ पर आपके पास बचा lambda D upon small D. अब ये क्या आ गया आपके पास, फ्रिंज चौड़ाई आ गई। किसके लिए आ गई भैया, तो अदीप्त फ्रिंज के लिए आ गई। तो यहाँ पर आप दे सकते हो बीटा टू, बीटा टू। तो ये आपके पास आया, उतना ही मान आ चुका है जितना कि आपके लिए दीप्त के लिए आया था। यहाँ पर आप देख सकते हो लैम्डा डी अपान टू। तो फ्रिंज चौड़ाई आखिर का आपका फार्मूला आ गया है lambda D upon D small D. तो इस प्रकार से वीडियो थोड़ा सा लंबा हुआ स्टूडेंट, लेकिन आशा और उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो लाइक कर देना। आपके लिए यदि थोड़ा सा यदि मेरा मेहनत समझ में आ रहा है तो प्लीज यार शेयर कर देना। आप लोग यदि अपने दोस्तों को शेयर करोगे तो शायद उनका भी हेल्प हो सकेगा और मेरा भी थोड़ा सा आपके एक शेयर से ज़िंदगी कुछ बदल सकती है। इसलिए आप लोगों से कहता हूँ प्लीज़ शेयर कर दिया करो, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हाँ स्टूडेंट, यदि इसका पीडीएफ नोट्स लेना है तो आप कंटेक्ट कर सकते हैं छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर। इस नंबर पर आपको कंटेक्ट करना है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर। हैंड रिटन नोट्स है ना, थोड़ा सा चार्ज रहेगा आपके लिए, लेकिन बहुत लो कॉस्ट पर आपको पीडीएफ नोट्स ऑल चैप्टर की प्रोवाइड कराई जाएगी। तो चलिए स्टूडेंट चलते हैं, इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ एक नए टॉपिक में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।